इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tacren 0.5 Capsule का इस्तेमाल दूसरी दवाओं के साथ ट्रांसप्लांट के बाद शरीर के किसी नए अंग यानी कि जैसे लीवर, किडनी या दिल को अस्वीकार करने से रोकने के लिए किया जाता है। यह आपके शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को कमजोर करके ऐसा करता है, इसलिए यह नए अंग पर हमला नहीं करता है। यह दवा इम्यूनोसप्रेसेंट्स के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। Tacren 0.5 Capsule की मात्रा और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपका प्रत्यारोपण किस प्रकार का है, आपके शरीर का वजन है और आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। अपने डॉक्टर के निर्देशों का ध्यानपूर्वक पालन करें। आपको इसे खाली पेट लेना चाहिए, भोजन से कम से कम एक घंटे पहले या भोजन के दो घंटे बाद। अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा को नियमित रूप से लें और अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहें। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके प्रतिरोपित अंग को अस्वीकार करने की संभावना बढ़ सकती है। Tacren 0.5 Capsule के कई संभावित दुष्प्रभाव हैं। यह मधुमेह और गुर्दे और यकृत की समस्याओं का कारण या बिगड़ सकता है। इन्हें तत्काल चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अन्य आम दुष्प्रभावों में मतली, पेट दर्द, दस्त और सोने में कठिनाई शामिल है। यदि दुष्प्रभाव दूर नहीं होते हैं या बदतर नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। Tacren 0.5 Capsule आपके इम्यून सिस्टम को कम करता है, जिससे आप सामान्य से अधिक संक्रमणों की चपेट में आ सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको गुर्दा, यकृत या हृदय की समस्याएं, मधुमेह या उच्च रक्तचाप है। अपने चिकित्सक को यह भी बताएं कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेष रूप से संक्रमण, दर्द और गठिया के लिए। ये और अन्य इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकते हैं। आपको इसे लेते समय सूर्य और यूवी यानी कि पराबैंगनी प्रकाश के संपर्क में सीमित होना चाहिए, क्योंकि इम्यूनोसप्रेसेंट आपके त्वचा कैंसर के खतरे को बढ़ा सकते हैं। इस दवा का उपयोग करने वाले पुरुषों और महिलाओं दोनों को गर्भावस्था को रोकने के लिए प्रभावी जन्म नियंत्रण का उपयोग करना चाहिए। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान आमतौर पर इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है जब तक कि इसकी स्पष्ट रूप से आवश्यकता न हो। उपचार से पहले और उसके दौरान आपको अपनी प्रगति की निगरानी के लिए लगातार चिकित्सा परीक्षणों की आवश्यकता होगी और आपके रक्तचाप को अक्सर जांचना होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।